प्यारे बच्चों नमस्कार, आपकी jeetu bhaiya फिर से आप सबका स्वागत करते हैं आपके अपने इस चैनल learn and share पे। और हम बात कर रहे थे क्लास ट्वेल्थ Physics के बारे में। चैप्टर चल रहा है हमारा चैप्टर नंबर नाइन्थ, किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिक यंत्र, ray optics and optical instrument. तो बच्चों अभी तक की स्टोरी हमारी जो लेसन नंबर, अ, छह तक की रही है, क्योंकि इसका ये सातवां पार्ट है, उसमें हमने बहुत सारी चीजें पढ़ ली। ठीक है, हमने लेंस मेकर फॉर्मूला और हमने, अ, गोलीय सतह से अपवर्तन जैसी काफी इंपॉर्टेंट चीजें देखी, हमने टी I R भी पढ़ा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन जिसे बोलते हैं। तो वहां तक हमने एक्चुअली बेसिकली परावर्तन वाला पार्ट और अपवर्तन वाला पार्ट जो है वो खत्म कर लिया है। लेकिन अपवर्तन वाले पार्ट में भी हमने सिर्फ लेंस वाले पार्ट को ओवर करा बच्चों। तो आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो पूरी तरीके से बेस्ड होगा वापस अपवर्तन पे, लेकिन आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट और प्यारे टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। और वो टॉपिक देखो, सिर्फ एक टॉपिक लिखा है आज के पूरे गोल के अंदर, पूरा गोल साफ है, सिर्फ एक टॉपिक है हमारे पास, प्रिज्म। तो बच्चों आज सारी कहानी हमारे इस छोटे से ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के ऊपर चलेगी, यानी एक प्रकाशिक छोटा सा देखो यंत्र है, कुछ नहीं है, हमारे पास एक ग्लास का बना हुआ एक झोंपड़ी जैसा, बचपन में जो झोंपड़ी बनाते थे वही मेरे पास है। ठीक है, वो इसके बारे में आज अपन पढ़ने वाले हैं। प्रिज्म को हमेशा कॉर्नर से पकड़ते हैं ताकि गंदा नहीं हो। तो देखो इस चीज के बारे में, इस जादुई चीज के बारे में अपन आज पढ़ने वाले हैं जो कुछ त्रिभुज जैसी दिखती है अपने को। ठीक है, तो आज का हमारा यही टॉपिक रहेगा बच्चों। तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारी पहली स्लाइड के साथ और देखते हैं कि भाई प्रिज्म क्या चीज होती है। तो देखो ये कुछ बेसिक बेसिक सी कहानियां लिखी हुई है, तो मैं आपको इन जनरल बता देता हूँ। देखो बचपन में तुम जब झोंपड़ी बनाते थे ना, वही याद करो यार, एक झोंपड़ी बना देती थी, नदी निकाल देते थे, तिकोने तिकोने पहाड़ निकाल देते थे कि उस पर कोई बैठे तो मतलब उसकी तो बच जाए बारह। ठीक है, इतने शार्प शार्प से अपन वो बनाते थे, फिर ऊपर से सूरज बना देते थे। तो आपको झोंपड़ी की छत याद है? तो बस वो जो झोंपड़ी की छत का जो शेप होता है वही बच्चों हमारे प्रिज्म का भी शेप होता है। तो प्रिज्म आपका जनरली कांच का बना होता है या किसी भी पारदर्शी माध्यम का बना हो सकता है, और इसका जो शेप है कुछ इस तरीके का होता है जिसमें बच्चों दो त्रिभुज होते हैं हमारे पास। यहाँ पे हमारे पास दो अलग-अलग त्रिभुज है, ये पहला त्रिभुज है और ये पीछे की तरफ दूसरा त्रिभुज है। याद करो ये झोंपड़ी की जो हमारी छत है उस जैसा दिख रहा है ये। ठीक है, तो देखो ये जैसा हमारे पास प्रिज्म है, तो इस प्रिज्म में आपको दिख रहा होगा झोंपड़ी की छत नजर आ रही होगी यार, है ना। थोड़ा मैं आप लोगों के लिए अच्छे से दिखाऊं आपको, देखो ये रहा। तो ये आपको एक त्रिभुजाकार आकृति दिख रही होगी, एक त्रिभुजाकार आकृति यहां भी है, एक पीछे भी है, और इस पर तीन इस तरीके के फेसेस हैं जो कि आयताकार है। तो बच्चों प्रिज्म जो होता है जनरली जो अपन यूज करते हैं उसमें दो तो त्रिभुजाकार सतह होती है आगे और पीछे, और तीन इसमें आयताकार सतह होती है। ये एक्चुअल फिगर मैंने आप लोगों के सामने बहुत सुंदर सी पिक्चर मुझे मिली, वो मैंने आप लोगों के लिए डाली है। ऐसा मस्त सा इल्यूजन सा दिख रहा है इसमें, नहीं?
ठीक है, तो ये जो है इसके बारे में आज अपन बात करने वाले हैं। तो देखिए लिखा है, किसी कोण पर झुके दो अपवर्तक सतहों के माध्यम को, पारदर्शी माध्यम को अपन प्रिज्म बोलते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे हमारे पास जो दो सतहें, आप जिन दो सतहों के बारे में अपन बात कर रहे हैं वो आयताकार है और इनके बीच में कुछ ना कुछ कोण बन रहा है। अभी डिटेल में बात करेंगे कि इस कोण को हम प्रिज्म कोण बोलते हैं, जिसको अपन ए से रिप्रेजेंट करते हैं। ये होता है हमारा प्रिज्म कोण, ठीक है। इसके बाद देखिए कि दो, देखो जैसे मैंने आपको बोला लिखा हुआ भी है कि दो अपवर्तक पृष्ठों के बीच में जो कोण बन रहा है ना, जो एंगल बन रहा है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है प्रिज्म कोण या फिर अपवर्तक कोण। अब इसके बाद देखिए जनरली जो हम लैब में प्रिज्म यूज करते हैं बच्चों, वो प्रिज्म जो होते हैं वो इक्विलेटरल ट्रायंगल के होते हैं, मतलब समबाहु त्रिभुज के होते हैं। जैसे ये देखो मेरे पास पैकेट है, इस पैकेट पे क्लियरली मेंशन है कि किस तरीके का प्रिज्म है ये, इस पे लिखा है देखो इक्विलेटरल लिखा हुआ दिख रहा होगा सबको, इसको हिंदी में बोलते हैं समबाहु। तो हम जो लैब में यूज करते हैं प्रिज्म, जो मैंने भी आप लोगों को दिखाया, उसमें सारे कोण 60 डिग्री के होते हैं, ठीक है ना, इसलिए इसको अपन समबाहु त्रिभुज शेप का प्रिज्म भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें सारे कोण 60 डिग्री के होंगे, इसका मतलब हमारा प्रिज्म कोण भी जो अपन लैब में यूज करें वो 60 डिग्री का होगा। बट अलग-अलग तरीके के प्रिज्म मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है। ये समद्विबाहु शेप का भी हो सकता है, विषमबाहु शेप का भी हो सकता है, बट जनरली हम समबाहु ही यूज करते हैं, समद्विबाहु या फिर विषमबाहु का यूज नहीं करते हैं। तो बच्चों एक चीज हमेशा याद रखनी है, जब भी हम प्रिज्म से अपवर्तन के बारे में बात करते हैं, मतलब लाइट डालेंगे प्रिज्म के ऊपर तो वो किस तरीके से अपवर्तित होगी उसके बारे में एक्चुअली हमें स्टडी करनी है। तो जब भी हम प्रिज्म के ऊपर लाइट डालते हैं तो याद रखेंगे प्रिज्म पे लाइट हमेशा आयताकार सतह पर डलती है, कभी भी त्रिभुजाकार सतह पर नहीं डलती। यानी अगर मुझे इससे जो भी अपवर्तन करना है तो मैं लाइट किस में डालूंगा, या तो मैं इस वाली सरफेस पर डालूंगा या तो इस इधर वाली सरफेस पर डालूंगा। देखो ये एक त्रिभुजाकार सरफेस है, या नीचे वाली किसी सरफेस पर, इस वाली सरफेस पर डालूंगा, ठीक है। कभी भी लाइट इसकी इस वाली सतह या पीछे त्रिभुज वाली सतह पर नहीं डलती। अब इसके पीछे बच्चों रीजन क्या है कि हम लाइट रे को इन हमेशा आयताकार सतह पर ही क्यों डालते हैं? तो बच्चों सिंपल सा रीजन है, अगर हमने लाइट रे को त्रिभुजाकार, जो त्रिभुजाकार इसकी सतह है उसके ऊपर डाला, तो ध्यान से सुनना, क्योंकि ये वाली सतह जो है वो पीछे वाली सतह के सतह के समांतर है, तो ये किसकी तरह बिहेव करेगी, एक प्लेन ग्लास स्लैब की तरह बिहेव करेगी, ठीक है ना। मतलब ये एक कांच की पट्टी की तरह बिहेव करेगी, क्योंकि दोनों सतह एक दूसरे के क्या हो गई, समांतर हो गई। इसीलिए हमेशा लाइट किस पे डाली जाती है, आयताकार सतह पर। तो आई होप ये बात सबको क्लियर हो गई होगी। यहां तक हमने बात करा प्रिज्म कोण क्या होता है और लाइट को कहां पर डाला जाता है, ठीक है। चलिए तो बच्चों आगे अपन पढ़ने वाले हैं, पीछे की सारी स्लाइड ब्लैंक है, कुछ भी नहीं है, जो लिखना है हमें लिखना है। तो आज अपन इस प्रिज्म से अपवर्तन का एक रिलेशन, एक फॉर्मूला डिराइव करने वाले हैं बच्चों, काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर मैं लेंस के बाद सेकंड प्रायोरिटी पे देखूं अपवर्तन में तो वो प्रिज्म ही है जिसके ऊपर डेरिवेशन आने के चांसेस रहते हैं। ठीक है, चलो तो आ, वैसे तो क्या होता है कि ऑब्वियसली थ्री डी प्रिज्म को बनाना तो पॉसिबल नहीं होता, इसलिए जब हम प्रिज्म बनाते हैं, जैसे सामने से देखो इस प्रिज्म को कैसा दिख रहा है आपको, अगर सामने से देखोगे तो साफ साफ एक त्रिभुज दिख रहा होगा। तो जब अपन टू डी में इसका फिगर बनाते हैं प्रिज्म का, तो हम सिर्फ एक त्रिभुज बना के छोड़ देते हैं। ये वाली जो अपवर्तक सतह है इसको अपन एक लाइन के थ्रू, और ये वाली अपवर्तक सतह को भी एक लाइन के थ्रू अपन यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं। आई होप ये बात सबको क्लियर हो गई होगी। तो देखो कुछ इस तरीके की कहानी है, ये ऐसे कुछ अपन ने त्रिभुज बनाया। ठीक है, चलो इस त्रिभुज को नाम दे देते बच्चों पी क्यू आर, है ना। हम लाइट रे को कहां कहां पे डाल सकते हैं, इस वाली सतह पर, इस वाली सतह पर, या फिर बच्चों इस वाली सतह पर। तो तीन ऑप्शन है हमारे पास बच्चों। जिस भी सतह पर हम लाइट डाल रहे हैं, जैसे मान लो इस वाली सतह पर डाली तो जो लाइट निकलेगी ना, जो अपवर्तित होकर अगर लाइट निकल रही है, अगर इस वाली सतह से निकलती है, मतलब अगर मैंने पी क्यू सरफेस पे लाइट डाली है और वो पी आर सरफेस से लाइट को बाहर निकालती है, तो उन दोनों के बीच में जो कोण होगा उसको प्रिज्म एंगल लूंगा। ठीक है ना। प्रिज्म कोण मेरी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज होगा। मान लो मैं प्रकाश किरण को इस वाली सतह पर नहीं डालना चाहता हूं, मैं प्रकाश किरण को इस वाली सतह पर डालना चाहता हूं, और मान लो इस वाली सतह पर डालने के बाद वो इस वाली सतह से यानी इस पी आर सतह से बाहर निकलेगा, तो इनके बीच में कोण कौन सा होगा, ये वाला, फिर ये प्रिज्म कोण बन जाएगा। मान लो मैंने इस वाली सतह पर डाला, इस वाली सतह से बाहर निकला, तो इन दोनों के बीच में जो कोण है ये प्रिज्म कोण बन जाएगा। सो बेसिकली जहां पे भी हम लाइट डाल रहे हैं और जहां से भी लाइट निकल रही है, उन दोनों के बीच में जो कोण होगा वो अपन प्रिज्म कोण लेंगे। ठीक है, क्योंकि हमारे केस में समबाहु त्रिभुज है तो टेंशन है ही नहीं, आप कहीं से भी लो, क्या ही फर्क पड़ना, सब जगह साठ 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 ही आना है। ठीक है, तो बच्चों इससे अपवर्तन को समझने की कोशिश करते हैं। आ, फिगर को थोड़ा और बना बड़ा बना लेते हैं, क्योंकि ये फिगर हमारे काफी इंपॉर्टेंट रखने वाला है अभी, क्योंकि अभी जब मैं आपको समझाऊंगा तो ये प्रिज्म का डायग्राम ही सबसे मेन इंपॉर्टेंट है, जो बच्चों को परेशान करता है, रातों को नींदों में सोने नहीं देता। <laughs> ऐसा कुछ नहीं है, आसान सा फिगर है इसका। तो देखो ये हमारा प्रिज्म कोण हो गया। हम लाइट रे डाल रहे हैं बच्चों इस वाली सतह पर, ठीक है। तो हम जब लाइट रे डालेंगे, आ, कोई अच्छा सा कलर ले लेते हैं, ये लो ऑरेंज कलर ले लिया मैंने, ये लाइट रे अपन ने डाल दी। अरे ऑरेंज कलर का मतलब है कि यहाँ पे हम जो लाइट डाल रहे हैं ना बच्चों, वो मोनोक्रोमेटिक लाइट डाल रहे हैं। हम प्रिज्म से अपवर्तन तो कर रहे हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पर हम जो लाइट यूज कर रहे हैं वो मोनोक्रोमेटिक लाइट है। मोनोक्रोमेटिक लाइट मतलब पहले भी मैं आपको बता चुका हूं, या हम एक वर्णीय प्रकाश का यूज कर रहे हैं। एक वर्णीय मतलब सिंगल कलर, तो और क्रोमैटिक मतलब कलर। तो जब भी प्रिज्म से अपवर्तन करेंगे तब हम एक वर्णीय प्रकाश, लाल का, नीले का या हरे का, पीले का, जो भी कलर आप लेना चाहो, एक्स वाई जेड, एक सिंगल वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य का प्रकाश आपको यूज करना है, वरना स्कैट वो हो जाएगी लाइट ना सात कलर में विभाजित हो जाएगी, वो नहीं करना अपने को, ठीक है। तो देखो अपन ने लाइट रे को डाल दिया है। अब आप सबको पता है कि हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि इसका अभिलंब कहाँ है, क्योंकि हमें अपवर्तन करवाना है। तो हम इसकी सतह के ऊपर, इस वाली सतह पर एक अभिलंब ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है ना, और ये अभिलंब इस सतह के लंबवत है। तो अभिलंब और आपतित किरण के बीच में जो कोण बनेगा बच्चों, वो है हमारे पास आपतन कोण, एंगल आई। अब क्या करना है, क्योंकि हम एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रहे हैं, इस माध्यम से इस माध्यम में जा रहे हैं। भाई मान लो ये आसपास वायु है, जैसे इसके आसपास वायु थी और एक कांच का बना हुआ है, तो ऑब्वियसली इसका अपवर्तनांक वायु के माध्यम कंपैरिजन में ज्यादा होगा, मतलब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश कर रही है। और हमने पढ़ा है जब भी प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो ये अभिलंब की तरफ झुकती है। तो जो प्रकाश की किरण है वो कुछ इस तरीके से झुक जाएगी, ये झुका दी अपन ने, ठीक है। तो ये प्रकाश किरण इसके अंदर गुजर रही है। अब वापस ये दूसरी सतह पर पहुंची। अब जब ये दूसरी सतह पर पहुंची तो वापस मुझे अपवर्तन करना पड़ेगा। तो मैं यहां पर एक और अभिलंब ड्रॉ कर देता हूं बच्चों, ये एक और अभिलंब मैंने ड्रॉ कर दिया, ठीक है, ये दो अभिलंब मैंने बना दिए। अब देखो बच्चों, क्योंकि प्रकाश देखो अब कहां से कहां पे जा रहा है, इस बार सघन से विरल में जा रहा है, तो ये अभिलंब से दूर की तरफ हटेगा। तो इसको हम इस तरीके से अभिलंब से दूर की तरफ हटा देंगे बच्चों, ठीक है। तो ये हमारी हो गई आपतित किरण, ये हो गई हमारी अपवर्तित किरण और ये हो गई हमारे पास निर्गत किरण, ठीक है। इनको नाम दे देते हैं ताकि आप एग्जाम में आराम से लिख पाए। तो इसका नाम देखो, जैसे मैंने पॉइंट मार्क कर दिया, एस पी डी एफ दे देते हैं, चलो एस पी तो दे ही दिया हमने, एस टी यू भी दे देते हैं, चलो। तो ये एस हो गया, एस टी यू और ये वी, ठीक है। नाम आपका मन करे, जो दिल अच्छा करे आपको, अपने नाम के लेटर लिख लेना, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो नाम दे दिया वैसे आप मैंने। तो यहाँ पे एस टी क्या है बेटा, एस टी हमारे पास आपतित किरण, आपतित किरण, ठीक है। इसके बाद हमारे पास टी यू क्या है बच्चों, अपवर्तित किरण। इसके बाद यू वी हमारे पास क्या है बच्चों, ये हमारे पास है निर्गत किरण।
ठीक है, ये सब हमने लिख दिया। अब ये वाला जो कोण है बच्चों, ये एंगल आई, इसको अपन बोलते हैं आपतन कोण। तो एंगल आई क्या है हमारे पास? आपतन कोण। ठीक है, और देखो प्रकाश किरण क्योंकि बाहर निकल गई, इसको अपन निर्गत किरण नाम दिया, तो ये अभिलंब के साथ जो कोण बनाएगी बच्चों उसको अपन बोलेंगे एंगल ई, इसको अपन नाम बोलते हैं, इसका नाम क्या है? निर्गत कोण। इसको इंग्लिश में बोलते हैं इमर्जेंट रे, और इसका एंगल का नाम है इमर्जेंट एंगल, तो निर्गत कोण। ठीक है, अब देखो प्रकाश क्योंकि अंदर अपवर्तित हो रहा है तो हमें यहाँ पे दो अपवर्तन कोण मानने पड़ेंगे। तो ये हमारा पहला अपवर्तन कोण हो गया, इसको एंगल आर वन नाम देते हैं और इसको एंगल आर टू। तो ये क्या है, दोनों के दोनों अपवर्तन कोण है। ठीक है, थोड़ा और क्लियर लिख देते हैं हम, ये एंगल आर वन और ये एंगल आर टू। तो एंगल आर वन और आर टू क्या है बच्चों, ये हमारे पास है अपवर्तन कोण। एंगल ए हम पहले ही बता चुके हैं प्रिज्म कोण है, तो एंगल ए भी मैं यहाँ पे लिख देता हूं, ये क्या है हमारे पास, प्रिज्म कोण। ठीक है, अब देखो बच्चों, अब हम क्या करने वाले हैं, हम क्या कहने वाले कि भाई जो आपतित प्रकाश की किरण है अगर इसको मैं आगे बढ़ाऊं और ये जो निर्गत प्रकाश किरण है इसको मैं पीछे बढ़ाऊं, तो इन दोनों के बीच में बच्चों एक कोण बनेगा। उस कोण के बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं। तो देखो अगर इस आपतित प्रकाश की किरण को देखो, आपतित ये नहीं ना, अब इसको थोड़ा मैंने आगे एक्सटेंड करा, ये रही, और इसको पीछे की तरफ हमने पीछे की तरफ मूव कराया, तो देखो इस आपतित किरण और हमारी निर्गत किरण के बीच में जो कोण बन रहा है बच्चों, उसको अपन रिप्रेजेंट करते हैं। जो मैंने सिंबल बनाया है, अगर आप कंफर्टेबल नहीं हो, वैसे ही पार्शियल का सिंबल है, आंशिक का सिंबल, अगर आप इसके साथ कंफर्टेबल नहीं हो आप इसको डी भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ठीक है, तो ये जो कोण है बच्चों इसको अपन बोलते हैं विचलन कोण। हमारी जो प्रकाश की किरण है वो अपने एक्चुअल पाथ से, वास्तविक मार्ग से कितना विचलित हो गई। इन नाम विचलन कोण क्यों बना कि भाई जा तो ऐसे सीधे ही थी और ऐसे ऐसे बैंड कर दिया इसने इसको, मतलब कितनी विचलित हो गई, अपनी जगह से कितनी भटक गई। ठीक है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं बच्चों एंगल ऑफ डिविएशन। ठीक है ना, इसको बोलते हैं एंगल ऑफ डिविएशन। इसको इंसिडेंट रे, इसको रिफ्रैक्टेड रे, इसको इमरजेंट रे, इसको इंसिडेंट एंगल, इसको इमरजेंट एंगल, इसको रिफ्रैक्टेड एंगल, उसको प्रिज्म एंगल और इसको अपन बोलते हैं एंगल ऑफ डिविएशन। आपको इंग्लिश में भी नाम पता होने चाहिए। ठीक है, तो अब हमें करना क्या है, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हमें क्या चाहते क्या है हम लोग, है ना। तो हम चाहते ये हैं कि हम यहाँ पे जो चार पैरामीटर है, जो चार कोण आपको दिख रहे हैं, ए, आई, डेल और ई, इनमें संबंध निकालना चाहते हैं। लिख देता हूं मैं साइड में, हमें क्या करना है, हमें angle I, angle E, angle A और एंगल डेल, इसमें क्या करना है, संबंध निकालना है। इसमें हमें संबंध ज्ञात करना है। ये हमारा आज का गोल होगा, हमें इनमें संबंध निकालना है कि क्या रिलेशन है इन लोगों में, ठीक है। तो देखो क्या करेंगे, सिर्फ ट्राइंगल लेंगे और कुछ नहीं, मस्त रहो, बहुत आसान सा डेरिवेशन है, टेंथ क्लास की मैथ यूज करने वाले हैं। देखो सबसे पहले बच्चों मैं लेने वाला हूं एक क्वाड्रिलेटरल, जिसको अपन हिंदी के अंदर चतुर्भुज बोलते हैं। तो बच्चों चतुर्भुज मैं लूंगा पी टी, अच्छा इसको नाम देना पड़ेगा तो इसको नाम दे देते हैं S T U V W नाम दे देते हैं, चलो इसको। तो हम जो चतुर्भुज लेने वाले हैं वो कौन सा है, P U W T, P U W T. तो हम लेने वाले हैं चतुर्भुज पी यू डब्ल्यू टी में। हमें पता है चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है बच्चों, 360। तो वही करेंगे। देखो angle P plus angle U plus angle W plus angle T is equals to 360। इसमें बच्चों एंगल P हमारा एक्चुअली एंगल A ही है। बात करते हैं U के बारे में, अब ध्यान से सुनना, क्योंकि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, मैं थोड़ा इसको हाईलाइट कर दूं अच्छे से, इस वाले के बारे में देखिएगा जरा, इसके बारे में बात कर रहे हैं अपन, इसके बारे में बात चल रही है। तो देखो हमें पता है ये तो इसके ऊपर अभिलंब है, तो ये तो 90 हो गया और ये भी क्या हो गया, 90 हो गया। तो एंगल A प्लस 90 प्लस W प्लस 90, ठीक है। तो हमें इसमें से दो कोण तो साफ साफ ही दिख गए कि 90 90 है। तो ये हो गया हमारे पास 90, W हमें पता नहीं है, T वापस 90 है और ये बराबर 360। तो बच्चों देखो सॉल्व करो, angle A plus angle W plus 180 बराबर 360। बच्चों इसको वहां पे लेके जाएंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, 360 में से 180 चला जाएगा, 180 बचेगा, ठीक है ना। इसको फिर मैं वहां पे वापस लेके जा रहा हूं, तो कोण ए का मान हमारे पास आ गया 180 माइनस डब्ल्यू। इसे डालेंगे बच्चों समीकरण नंबर 1। तो हमें पहला रिलेशन तो मिल गया, ठीक है। आई होप ये सबको क्लियर हुआ होगा, आसान सा रिलेशन था। अब बच्चों मुझे चाहिए, देखो आई चाहिए मुझे, ई चाहिए, ए तो मुझे मिल गया, मुझे आई और ई चाहिए। तो देखो कैसे मिलेगा वो। तो हम क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पे एक त्रिभुज लेंगे टी यू डब्ल्यू, दिख रहा होगा सबको टी यू डब्ल्यू, ठीक है। तो ये वाला त्रिभुज हम लेने वाले हैं, इसको मैं आप लोगों के लिए पीछे ड्रॉ कर देता हूं। ये कुछ इस तरीके का त्रिभुज है, ये हमारे पास टी है, ये यू है और ये डब्ल्यू है। इसमें बच्चों ये वाला कोण है हमारे पास आर वन, ये वाला कोण है हमारे पास आर टू। तो हम लिखेंगे त्रिभुज टी यू डब्ल्यू में। हमें पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो हम लिखेंगे कोण T plus U plus W, वो किसके बराबर हो जाएगा बच्चों, 180 के। तो देखो यहाँ पे अपन लिखेंगे R one plus R two plus W पता नहीं बराबर 180। ठीक है, अब बच्चों W को लेके जाएंगे राइट हैंड साइड पे, क्यों लेके जा रहे हैं अभी आपको समझ आ जाएगा। R one plus R two बराबर 180 माइनस डब्ल्यू। बच्चों ये हमारे पास एक और समीकरण आ गई, इसको डालेंगे समीकरण नंबर दो। अभी तक सिर्फ हमने एक चतुर्भुज लिया है और एक त्रिभुज लिया है। अब जरा देखिएगा इक्वेशन नंबर वन और टू को, कहां गई हमारी वन, ये रही। यहां पे देखो क्या आ रहा है, ए बराबर 180 माइनस डब्ल्यू, और यहां पे क्या आ रहा है R one plus R two बराबर एक सौ अस्सी माइनस डब्ल्यू। मतलब दोनों के जो राइट हैंड साइड वाले पार्ट हैं यानी हमारे दाएं पक्ष हैं वो दोनों इक्वल हैं। तो मैं समीकरण एक और दो की तुलना करूंगा, तो लिखूंगा समीकरण एक व दो से। तो बच्चों समीकरण एक और दो से मुझे क्या मिला, क्या मिला भाई, क्योंकि उनके left hand right hand side तो इक्वल है, तो right hand left hand side भी इक्वल होना चाहिए। तो ए किसके बराबर आ गया बच्चों, R one plus R two के। ये काफी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है और ये हम बाद में यूज करेंगे। ये काफी एक अच्छा सा रिजल्ट हमारे सामने आया। ठीक है, अब बच्चों आगे चलते हैं, हमें दो और त्रिभुज लेने पड़ेंगे अभी, मैं आपको और बता देता हूँ, दो नहीं एक से काम चल जाएगा वैसे। देखो अब देखो अब जो हम त्रिभुज लेने वाले हैं एस टी यू वी डब्ल्यू, इसको भी नाम दे देते हैं यार, चलो एक्स, कितने नाम दे दिए सर आपने, नहीं तो देखो इस बार जो अपन बच्चों त्रिभुज लेने वाले हैं वो लेने वाले हैं एक्स टी यू, ये वाला एक्स टी यू, ठीक है ना। तो इसको मैं पीछे ड्रॉ कर लेता हूं ताकि आपको समझने में परेशानी ना आए, ठीक है, नहीं तो अभी तो डायग्राम देख करके आप उसमें हौच-पौच हो जाएगा सब। तो इसको बोला है टी, इसको यू और इसको एक्स, ठीक है। तो बच्चों देखो ये तो है हमारे पास बाह्य कोण डेल, ठीक है, विचलन कोण जो है बाह्य कोण है, त्रिभुज का साफ दिख रहा है क्योंकि हमने एक भुजा को बढ़ा दिया। देखो बच्चों अब अंदर वाले इन कोणों की बात चल रही है, कौन से कौन से कोण, ये वाला कोण और ये वाला कोण। अब बच्चों देखो ये वाला कोण कैसे आएगा, ढंग से देखना सब। देखो ये वाली लाइन और ये वाली लाइन एक दूसरे को कट कर रही है क्योंकि मैंने ग्रीन वाली लाइन एक्चुअली इस ऑरेंज कलर वाली लाइन को ही आगे मिला के बनाई है, मतलब एक क्रॉस आपको दिख रहा होगा, और क्रॉस के दोनों तरफ जो कोण बनते हैं बच्चों वो तो शीर्षाभिमुख कोण होते हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल होते हैं। तो ये जो शीर्षाभिमुख कोण होते हैं तो आपस में बराबर होते हैं। इसका मतलब अगर ये पूरा का पूरा आई है तो इस पूरे के पूरे को भी क्या होना पड़ेगा बच्चों, आई होना पड़ेगा। एक बार मैं आपको साइड में ड्रॉ करके बताता हूं, ऐसी कहानी चल रही है कि ये तो आई हो गया हमारे पास, ये टुकड़ा हुए हैं बीच में, ये हमारे पास आर वन है बच्चों, ये हमारे पास आर वन है नीचे, तो बच्चों ये बचा हुआ एंगल कितना हो गया, क्योंकि दोनों का योग तो आई के बराबर है, तो बच्चों बचा हुआ ये वाला कोण हो गया हमारे पास आई माइनस आर वन. भाई पूरा कोण आई होना चाहिए, मान लो ये साठ है, इसमें से मान लो ये बीस है, तो बचा हुआ चालीस ही आएगा ना, तो कैसे लिखूंगा मैं, आई में से आर वन माइनस कर दूंगा, ठीक है। तो ये कोण हमारे पास बच्चों आ गया आई माइनस आर वन. ऐसे ही जैसे वहां पे अपन ने शीर्षाभिमुख कोण का लॉजिक लगाया, यहां पे भी वही लॉजिक लगेगा। यहां पर भी देखो ये सेम लॉजिक यहां पर लग रहा है। ये रहा हमारे पास एक, ये वाली लाइन को नीचे की तरफ खींचा गया है, ये वाली लाइन को उधर क्रॉस वापस। तो अगर बच्चों ये कोण हमारे पास ई है तो ये पूरा का पूरा भी क्या होना चाहिए, ई ही होना चाहिए। तो सेम लॉजिक यहां हम लगाएंगे। इसमें ये वाला कोण बच्चों ई है हमारे पास, ये टुकड़े हुए, ये आर वन दे रखा है ऑलरेडी, तो ये बचा हुआ कितना हो गया बच्चों, E minus R, R one नहीं इसको आर टू है नाम, तो इसको आर टू बोलेंगे, ई माइनस आर टू, ठीक है। बस कुछ नहीं, बेसिक सी मैथ से आपको थोड़ा सा इनको देखना पड़ेगा कि कौन सा कोण कहाँ आ रहा है, ठीक है। मैं वापस बता देता हूं, ये दोनों शीर्षाभिमुख कोण थे बच्चों, ये कोण आई है, ये कोण आर वन है, तो इन दोनों को तो इसके बराबर होना पड़ेगा। तो अगर ये वाला मुझे कोण निकालना है तो आई में से मैं आर वन माइनस कर दूंगा, ऐसे यहाँ पे ई में से आर टू माइनस कर दूंगा। तो यहाँ पे देखो, इसलिए मैंने बड़ा फिगर बनाया था रब करके वापस, तो हो गया आई माइनस आर वन और ये कितना हो गया E minus R two. Simple, बस हमें यही त्रिभुज और लेना है, ठीक है। तो हम लिखेंगे त्रिभुज कौन सा है हमारे पास, X T U, X T U में। अच्छा, ऑर्डर से कोई फर्क नहीं पड़ता कि त्रिभुज आप इसी ऑर्डर में ले कैसे भी ले सकते हो। मान लो कोई बच्चा बोले सर मैं तो टी यू एक्स मानूंगा, पर मान ले क्या फर्क पड़ना है। क्या हो जाएगा बच्चों, बाह्य कोण जो होता है, अब ध्यान से सुनना, बाह्य कोण जो होता है वो दो अंतराभिमुख कोणों के योग के बराबर होता है, विपरीत अंतराभिमुख कोणों के योग के बराबर होता है। तो बाह्य कौन है, डेल, आंतरिक कोण है, अंतराभिमुख कोण कौन से हैं, ये दोनों टी प्लस यू। तो हम लिखेंगे कोण डेल किसके बराबर हो गया, कोण डेल बराबर हो गया टी प्लस यू के, ठीक है। तो देखो टी किसके बराबर आएगा, आई माइनस आर वन, और इसका क्या नंबर होगा, आई माइनस आर टू। ये हो गया बच्चों हमारा डेल के बराबर, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया। अब देखो जरा थोड़ा सा थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे तो देखो रिलेशन आता हुआ दिखेगा अपने को। Del as it is, I को अलग कर दो बच्चों और ई को अलग कर दो, आर वन और आर टू को अलग कर दो। अब आर वन आर टू में से देखो बच्चों माइनस कॉमन आ रहा है, अंदर आ रहा है R one plus R two, तो बच्चों देखो जरा, अभी समीकरण तीन में तो R one plus R two का मान पता है, क्योंकि मुझे तो ए में, डेल में, आई में और ई में रिलेशन चाहिए था, मिल गया। तो हम समीकरण तीन से R one plus R two का मान लिखेंगे। तो समीकरण तीन से R one plus R two की जगह क्या लिखेंगे बच्चों, ए। तो हमें एक रिलेशन मिल गया डेल बराबर I plus A minus angle A, I plus E minus A. इसको यहाँ पे ले जाओ बच्चों, थोड़ा सा अच्छा रिलेशन दिखेगा ये, क्योंकि बुक्स में जनरली ऐसे लिखा होता है। तो डेल प्लस ए किसके बराबर हो गया बच्चों, आई प्लस ई के। यही है हमारा रिजल्ट जो हमें चाहिए था। काफी इंपॉर्टेंट रिलेशन है, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स में हेल्प करेगा हमारी। एक ये वाला, अच्छा ऐसा नहीं है ये काम का है, ये वाला भी काफी इंपॉर्टेंट है, ये भी न्यूमेरिकल्स में हेल्प करता है हमारी, ठीक है ना। तो ये दो रिलेशन यहाँ से हमें निकल आए। एक बार छोटा सा रिकैप लेते हैं, हमने क्या किया। हमने भाई प्रकाश किरण को ऐसे डाला, विरल से सघन में जा रहे थे, अभिलंब की तरफ झुकी, फिर वापस सघन से विरल में जा रहे थे, अभिलंब से दूर की तरफ हटी, कुछ कोण के नाम दिए, आई नाम दिया, ई नाम दिया, आर वन नाम दिया, आर टू नाम दिया, ए नाम दिया। हमने आपतित किरण और हमारी निर्गत किरण के बीच में कोण बनाया, उसका नाम विचलन कोण दिया, ठीक है, वो डेल हमारे पास आ गया। अब हमने क्या बोला, मुझे क्या करना है, मुझे आई, ई, ए और डेल इन चार में रिलेशन चाहिए था। तो मैंने सबसे पहले तो बच्चों ये लिया, ये ब्लू कलर का आपको जो चतुर्भुज दिख रहा होगा वो लिया, उसमें चारों कोणों का योग 360 के बराबर रखा, उसमें से दो नब्बे नब्बे थे तो वो हट गए। तो ए का मान हमारे पास किसके बराबर आ गया, 180 माइनस डेल के। फिर हमने बच्चों नीचे वाला त्रिभुज लिया, टी यू डब्ल्यू वाला, ठीक है ना। इस टी यू डब्ल्यू में R one plus R two plus W बराबर 180, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है। फिर यहां से हमारे पास आया कि R one plus R two किसके बराबर है, 180 माइनस डब्ल्यू। ये नेक्स्ट स्टेप में देखो, ये दिखा अपन ने, ये रहा, ये रहा। फिर एक और दो की तुलना करी तो हमें ये रिजल्ट मिल गया, एंगल ए बराबर R one plus R two, ठीक है। फिर अपन ने क्या करा, फिर हमने एक लास्ट त्रिभुज लिया जो काफी इंपॉर्टेंट है, समझना है, ये वाला, यही एक चीज बच्चों को समझ नहीं आती, ये वाला त्रिभुज। इसमें हमने बोला ये सम शीर्ष में कोण बन रहे हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल बन रहे हैं, तो ये आई था, ये आर वन था, तो बचा हो गया I minus R one. Same ये ई था, ये आर टू था, तो ये बचा हुआ हो गया ई माइनस आर टू, ठीक है। तो अपन बोल सकते हैं डेल किसके बराबर होगा, I minus R one plus E minus R two, ठीक है, ये रहा। फिर हमने R one plus R two की जगह क्या रख दिया बच्चों, कोण ए, ये रिलेशन हमारे सामने आ गया। तो ये काफी इंपॉर्टेंट रिलेशन है जो आपको आना चाहिए। अब बच्चों हम क्या करने वाले हैं, हम एक्चुअली जब प्रैक्टिकल करते हैं ना इसका, तो हम दो चीजों के बीच में कौन ग्राफ बनाते हैं बच्चों, और वो दो चीजों के बीच में ग्राफ कौन कौन है, यहां अपन लेते हैं बच्चों कोण आई, मतलब आप, आपतन कोण, और यहां पे अपन बच्चे लेते हैं डेल।
यानी आपका विचलन कोण। तो हमने एक चीज नोटिस करी, जब हमने एक्सपेरिमेंट करा तो एक्सपेरिमेंट के दौरान हमने ये चीज नोटिस करी कि जैसे मान लो ये, ये अभिलंब बनाया अपन ने, डाला प्रकाश, इसका इस तरीके से अपवर्तन हो गया, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में ऐसे निर्गत कोण बना होगा, निर्गत कोण बना और ये विचलन कोण बन गया, ये रहा इन दोनों के बीच में, ठीक है। तो हमने ये चीज ऑब्जर्व करी कि जैसे जैसे मैं आई का मान बढ़ाता हूं, जैसे जैसे इसके मान को धीरे धीरे बढ़ाना स्टार्ट करता हूं, वैसे वैसे विचलन कोण धीरे धीरे कम होने लग जाता है। बच्चों इसको उल्टा करेंगे क्योंकि हम आई को नीचे लेंगे तो हमें ज्यादा बेनिफिट रहेगा, नहीं तो ग्राफ थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बन जाएगा। आई अपन यहां ले रहे हैं और डेल यहां ले रहे हैं, बस कुछ नहीं चेंज कर दिया, ठीक है ना, आई नीचे डेल ऊपर कर दिया। तो देखो जैसे जैसे आई बढ़ता है ना, देखो आई बढ़ रहा है और डेल गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है। एक टाइम ऐसा आएगा कि इसका हमें न्यूनतम मान प्राप्त होगा, इसका हमें न्यूनतम मान प्राप्त होगा, मतलब डेल की मिनिमम वैल्यू, न्यूनतम मान हमें प्राप्त होगा। एम आई एन मिनिमम का मतलब है न्यूनतम, डेल मिन का मतलब क्या है बच्चों, न्यूनतम विचलन कोण, ठीक है। फिर भी अगर मैं आपतन कोण बढ़ाता जाऊं तो अब विचलन कोण धीरे धीरे बढ़ने लग जाएगा, ठीक है। तो इसका ग्राफ कुछ इस तरीके का मिलता है, मतलब आप आपतित कोण बढ़ाते जाओ, विचलन कोण घटता जाएगा, घटता जाएगा, घटता जाएगा, फिर अपनी एक लीस्ट वैल्यू, न्यूनतम वैल्यू प्राप्त करेगा और फिर वापस ये बढ़ने लग जाएगा। तो बच्चों इस न्यूनतम विचलन कोण पर होता क्या है, दो चीजें होती हैं। न्यूनतम विचलन कोण पर, न्यूनतम विचलन कोण पर पहले तो देखो बच्चों हमारा जो आपतित कोण है ना, यानी एंगल आई है ना, वो एंगल ई के बराबर हो जाता है। पहली चीज तो ये होती है। दूसरी चीज ये होती है कि आर वन और are to भी आपस में बराबर हो जाते हैं, जो अंदर के हमारे अपवर्तन कोण थे वो भी बराबर हो जाते हैं। और तीसरी चीज एक और होती है कि जो हमारी ये जो अपवर्तित किरण थी ना, ये क्या हो जाती है, बेस के यानी आधार के समांतर चलने लग जाती है। मतलब अभी तक ऐसे टिल्ड चल रही थी ना, अभी स्ट्रेट चलेगी, ठीक है। तो जो हमारी अपवर्तित किरण है, अपवर्तित किरण आधार के समांतर हो जाती है, आधार के समांतर हो जाती है।
ये तीन चीजें बच्चों होती है न्यूनतम विचलन कोण पे। न्यूनतम विचलन कोण पे तीन चीजें अपने को देखने को मिलती है। अब मैं क्या करना चाहता हूं, इस न्यूनतम विचलन कोण के बेसिस पे हम इस प्रिज्म का, भाई कि प्रिज्म बना किस मटेरियल से है, इसका अपवर्तनांक क्या है, वो निकालना चाहता हूं। तो हमारा नेक्स्ट गोल होगा बच्चों इस प्रिज्म का अपवर्तनांक निकालना न्यूनतम विचलन कोण पे। तो देखिएगा हम लिखेंगे, हम क्या निकालना चाहते हैं, हम इस प्रिज्म का अपवर्तनांक। तो मैं टॉपिक डालने वाला हूं प्रिज्म का अपवर्तनांक, ठीक है। ये हम एक्सपेरिमेंट में करते हैं बच्चों, प्रिज्म का अपवर्तनांक कैसे निकलेगा बच्चों, स्नेल के लॉ से, स्नेल के नियम से। तो देखो हम लिखेंगे यहां पर, क्या लिखेंगे, स्नेल के नियम से, स्नेल के नियम से क्या लिखेंगे बच्चों, हमने पढ़ा है sine i upon sine r बराबर एन, जो हमें अपवर्तनांक जो भी प्रिज्म का निकालना है। अब देखो आई का मान कहां से आएगा, आई का मान निकालेंगे बच्चों इस वाले से। अब हमें पता है क्योंकि हम न्यूनतम विचलन कोण के बारे में बात कर रहे हैं, तो न्यूनतम विचलन कोण पे जो डेल है हमारा वो डेल मिन से रिप्लेस होगा, आई ई के बराबर है। तो देखो मैं लिख रहा हूं, जब डेल जो है वो किसके बराबर हो जाए, डेल मिनिमम के, तो आई किसके बराबर हो जाता है ई के, और आर वन किसके बराबर हो जाता है आर टू के। ये चीज अभी हमने पढ़ी, ठीक है। एक रिलेशन अभी निकाला, I plus E is equals to del plus A, इसमें वैल्यूज डाल दो बस। हमें क्या चाहिए, मैं आई चाहिए, तो मैं ई की जगह भी क्या लिख दूंगा बच्चों, ई की जगह मैं लिख दूंगा आई, डेल की जगह मैं लिख दूंगा डेल मिनिमम, और प्लस ए की जगह ए रहेगा। तो देखो ऐसे होगा हमारे पास two I is equals to del minimum plus A, तो आई का मान कितना हो गया, del minimum plus A upon two. I का मान चाहिए था, मिल गया। एक्सपेरिमेंट से हम डेल मिनिमम की वैल्यू निकालते हैं। जनरली डेल मिनिमम की वैल्यू आपको जब आपका आपतन कोण जो है आपका 45 से 50 के बीच में होगा तो आपको डेल मिनिमम का मान मिल जाएगा। मैं आपको बता देता हूं, जब आई का मान क्या होगा, जब आप एक्सपेरिमेंट करोगे तो 45 से 50 के बीच में आपको डेल मिनिमम मिल जाएगा और 37 डिग्री के आसपास कुछ मिलता है, ठीक है। डेल मिनिमम का आसपास मान 37 डिग्री, कई बच्चों का 35 से 40 से कभी ऊपर नहीं जाता है, मतलब इनके बीच में मिल ही जाता है डेल मिनिमम। ये एक्सपेरिमेंट आप जब करोगे तो आपका रिजल्ट आएगा। अब मुझे क्या करना है, मुझे आर का भी मान चाहिए, तो अभी हमने पढ़ा आर वन और आर टू भी बराबर है, तो बीच में एक स्टेप याद करो, मैंने आपको बोला था काफी इंपॉर्टेंट है, ए बराबर R one plus R two, बस इसी का यूज करेंगे। ए बराबर R one plus R two, आर वन तो आर टू के बराबर है, तो बच्चों आर वन आर टू के बराबर है तो उसको आर मान लेते हैं, क्योंकि हमें तो आर चाहिए ना, तो उसको आर बोल दो, ठीक है, आर ही बोल दिया दोनों को। तो ए किसके बराबर आया, आर प्लस आर के। बच्चों ये हो गया हमारे पास टू आर, और सॉल्व करने पर हमें मिलेगा आर बराबर ए बटा दो। तो हमारे पास आई का मान भी है, हमारे पास आर का मान भी है, कंडीशन ये याद रखनी है, इसके बिना काम नहीं चलेगा। तो बस इन दोनों को उठा के यहाँ पर डाल दो, मिल गया हमें अपवर्तनांक। तो sine A plus del minimum बटा दो अपॉन साइन ए बटा दो बराबर बच्चों एन, ये आ गया। ठीक है, जब आप लोग एक्सपेरिमेंट करोगे स्कूल में, और अगर मुझसे हो सका तो मैं आपको जरूर से करके एक्सपेरिमेंट बताऊंगा, तो आपको ये रिजल्ट मैं निकाल के बताऊंगा। और यहाँ पर अपवर्तनांक का मान, क्योंकि जनरली कांच का बना होता है तो 1.5 आता है। ठीक है, आई होप सबको क्लियर हो गया होगा। अगर प्रिज्म हमारा बहुत पतला हो, इसके अंदर एक स्पेशल केस और आता है, ठीक है, तो वो भी मैं आप लोगों को लिख देता हूं। यदि प्रिज्म बहुत पतला हो, मान लो ऐसा कि भाई प्रिज्म पतला सा है, पतला होने का मतलब है कि ए का मान 30 डिग्री से छोटा है, ठीक है ना, पतला होने का मतलब है ऐसा नहीं बिल्कुल ही पिचक ही जाएगा प्रिज्म, मतलब ए का मान जैसे अभी 60 है ना, तो अगर हमारा 30 से छोटा हो तो उस केस में बच्चों, जैसा मैंने आपको पहले बताया था, साइन थीटा का लगभग मान किसके बराबर हो जाता है बच्चों, थीटा के। तो बस इसी चीज का यहाँ यूज करने वाले हैं। ये हमारे पास लगभग एक्सप्रेशन कुछ ऐसा आएगा, मतलब हमें सिर्फ और सिर्फ कोण लिखना है और कुछ भी नहीं। ठीक है बच्चों, ये आ गया हमारे पास। तो देखो ए से तो आपका दो से दो तो कैंसिल हो गया, क्या मिला हमें, ए प्लस डेल मिनिमम बराबर ए एन। ठीक है, आप चाहो तो इसको उधर ले जाओ, तो डेल मिनिमम किसके बराबर हो गया, ए एन, जहां पे एन अपवर्तनांक है बच्चों, ए कॉमन लिया अंदर ही आ गया हमारे पास। ठीक है, ये रिजल्ट हमारे सामने आ गया है। ठीक है ना, काफी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। तो बेसिकली आज हमने तीन, तीन क्या चार मेजर रिजल्ट देख लिए। एक तो देखो ये वाला, कहाँ गया हम, ये रहा, एक ये वाला, और दो अभी जो पीछे हमने निकाले। ठीक है, तो आई होप ये बच्चों सबको समझ आया होगा। मैं लिख देता हूं ये, जिसको याद ना रहे, अपवर्तनांक निकाला है अपन ने। तो बच्चों इस पूरे सेशन में हमने प्रिज्म के ऊपर मेन फोकस करा, प्रिज्म के बारे में सारी बातें करी, प्रिज्म से अपवर्तन कैसे करते हैं, इनके बीच में रिलेशन कैसे निकालते हैं, वगैरह वगैरह। तो आई होप सबको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो बच्चों इस लेसन के लिए इतना ही।
आप लोगों से मिलेंगे नेक्स्ट लेसन में एक और नए वीडियो के साथ, और उसमें अपन इसी चीज को थोड़ा आगे कंटिन्यू करेंगे कि प्रिज्म से और क्या-क्या किया जा सकता है, रेनबो कैसे बनेगा हमारे प्रिज्म से, वो सारी बातें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को शेयर कर दो यार। फ्री एजुकेशन है, सबके लिए होनी चाहिए। चलिए bye bye to all of you, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।